नमस्कार, कैसे हैं आप? उत्तर भारत की राजनीति में एक बड़ा नाम मायावती का रहा। मायावती एक स्कूल की नगर निगम की टीचर थी और कांशीराम ने उन्हें वहां से उठाकर Uttar Pradesh का मुख्यमंत्री बना दिया। देश की पहली दलित मुख्यमंत्री होने का गौरव अपने आप को कहती हैं और उसके बाद से मायावती भारत के प्रधानमंत्री बनने का सपना देखने लगी। मायावती जिसके साथ समझौता करती थी उसे धोखा देती थी और धोखा देने के बाद भी वो ठसक के साथ रहती थी, चाहे वो मुलायम सिंह यादव हों या भारतीय जनता पार्टी हो। गठबंधन के साथ वो मुख्यमंत्री बनी और उसके बाद उनका पीरियड खत्म हुआ, शर्त तोड़ करके वो बाहर हो गई और फिर ठसक के साथ रही। लेकिन उस मायावती की ठसक आजकल गायब दिखाई देती है। राजनीति से उन्होंने क्या कन्नी काट रखा है या मायावती कोई दूर की राजनीति चल रही है? देश में दो गठबंधन हैं, एक एनडीए का जिसके नेतृत्व में केंद्र में प्रचंड बहुमत की सरकार है और दूसरा यूपीए का था जो आईएनडीआईए बन गया। इन सब से बाहर मायावती क्या तलाश रही हैं? वैसे कहने के लिए तो उड़ीसा के मुख्यमंत्री भी इस दौर से अपने आप को अलग रखे हुए हैं, लेकिन उनकी छवि अपने आप में अलग है। वो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं और उन्होंने अपने आप को एकदम से एक नई तस्वीर पेश की है। लेकिन मायावती का तो राजनीतिक वजूद खत्म हो गया। लोकसभा में शून्य बटे सन्नाटा है, राज्यसभा में उनका वजूद नहीं है, Uttar Pradesh में विधायक करीब करीब गौण हैं, तो फिर ये मायावती कर क्या रही हैं? मायावती ने कहा है कि ना वो यूपीए में है न एनडीए, मतलब ना वो इंडिया में है न एनडीए में, तो मायावती हैं कहाँ? दरअसल मायावती क्या वो खेल खेल रही हैं कि विपक्ष को कह रही हैं कि तुम सबके सब कह रहे हो कि मैं प्रधानमंत्री, मैं प्रधानमंत्री, मैं प्रधानमंत्री, तो अच्छा ये है कि मुझे प्रधानमंत्री मान लो, क्योंकि यदि चौंतीस पैंतीस एमएलए वाले नीतीश कुमार दावा ठोक सकते हैं, यदि पचपन छप्पन एमएलए delhi के एमएलए वाले केजरीवाल दावा ठोक सकते हैं, वैसे अब वो पंजाब में भी अपनी ताकत बढ़ा रही रखे हुए हैं, यदि Uttar Pradesh की सीमा में लपेटे कहने के लिए विपक्ष के नेता हैं, लेकिन अपनी लकीर बिल्कुल छोटे कर चुके अखिलेश ताल ठोंक सकते हैं, अपनी पार्टी को बर्बाद कर चुके उद्धव ठाकरे दावा ठोक सकते हैं। इन सब ने दावा ठोका है। दरअसल लालू यादव दावा इसलिए नहीं ठोकते क्योंकि बेटा अभी नौवीं फेल बिहार के सीएम बनना चाहते हैं, लेकिन प्रियंका चतुर्वेदी जो प्रवक्ता हैं शिवसेना ठाकरे गुट की, उन्होंने कहा उद्धव प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं। समाजवादी पार्टी की एक प्रवक्ता ने कहा अखिलेश यादव इसके उम्मीदवार हैं। नीतीश कुमार अलग मुंगेरी लाल बने हुए हैं।
आम आदमी ने कहा है कि केजरीवाल से बेहतरीन कोई प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं हो सकता। तो ये गठबंधन अभी गठबंधित हो नहीं पाया, लेकिन प्रधानमंत्री तलाशने लगा। इस बीच मायावती किनारे होकर कह रही हैं कि मैं अलग खेलूंगी, न खेलूंगी न खेलने दूंगी। तो क्या मायावती ये चाह रही हैं कि Uttar Pradesh में यदि दलित वोट bjp से बचाना है तो मुझे स्वीकार करो? क्या मायावती bjp को भी धमका रही हैं कि दलित वोट बैंक मेरे पास है, कहीं वो इंडिया गैंग को ना चला जाए, इसलिए मुझे ईडी और cbi की धमकी मत दिलाओ? क्या मायावती अपने ढंग की अलग राजनीति खेल रही है, जिसके लिए लोग कह रहे हैं कि मायावती की राजनीति, मायावती ने सरेंडर कर दिया, या फिर मायावती काशीराम के एजेंडे पर एक दूसरे धड़े की राजनीति कर रही है? दरअसल मायावती की पार्टी में कहा जाता था, आरोप लगता था कि वहां विधायक का टिकट पाने के लिए मोटा रकम देना पड़ता है, लेकिन उस पार्टी में आज के दौर में चुनाव लड़ने के लिए कोई मोटा रकम देने को तैयार नहीं है। नोटबंदी ने सबसे ज्यादा चोटिल यदि किसी एक पार्टी को किया तो बहुत सारी पार्टी, उसमें मायावती की पार्टी का नाम सबसे ऊपर है। तो मायावती इस राजनीति से क्या खेल खेल रही हैं, यह अबुझ पहेली बनता जा रहा है। वैसे जानकार मानते हैं कि यदि घमंडिया गैंग में इतना तूफान मचा हुआ है तो उन्हें मायावती को ही अपना उम्मीदवार, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार स्वीकार करना चाहिए, तभी ये गठबंधन आगे बढ़ पाएगा। तो क्या मायावती पासा वहीं फेंकी हैं जहां धुरंधर बैठे हैं, पवार, नीतीश कुमार, अरविंद केजरीवाल से लेकर congress की पूरी धुरंधर टीम, उन सबको भेद रही है मायावती। इस गठबंधन में मायावती कब शामिल होंगी या कब उनके लिए तुरूप का पत्ता बनेंगी या तबाही का कारण, यह देखना दिलचस्प होगा। यह विश्लेषण कैसा लगा आपको? इसके कंटेंट पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।